हेलो एवरीवन, पाठ तीन, मस्ती की रेल, मेरे ये खेल। ये पाठ खेल के और खिलाड़ियों के बारे में है और खेल तो सभी को पसंद है, है ना? तो आज हम इस पाठ में खेल और खिलाड़ियों के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर मैं पढ़ना शुरू कर रही हूँ। खेल और खिलाड़ी। मोहित, रुको तो सही विनय, कहाँ दौड़े चले जा रहे हो? विनय, मैं तुम सबको ढूंढ रहा था। पता है आज प्रार्थना सभा के बाद योग और खेल होंगे। मोहित, मुझे खेलना बहुत अच्छा लगता है, खास तौर से कबड्डी का खेल। सुमन, मुझे कुश्ती करना अच्छा लगता है, अपने से तगड़ी लड़कियों को भी मैं अच्छी पटकनी दे देती हूँ। विनय, तुम तो लड़की हो, तुम क्या कुश्ती करोगी? सुमन, क्यों नहीं करूँगी, लड़कियाँ कुश्ती नहीं कर सकती क्या? हमारे राज्य की बहुत सी लड़कियों ने कुश्ती में हमारे देश का कितना मान बढ़ाया है, वे भी तो लड़कियाँ हैं। यहाँ पर बच्चों की वार्तालाप के बाद नेक्स्ट पेज पर पता करो और लिखो दिया गया है, तुम्हारे राज्य के किन खिलाड़ियों ने खेलों में राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नाम कमाया है। यहाँ पर खेल का नाम दिया गया है, खिलाड़ी का नाम है और किस स्तर पर नाम कमाया है, राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय या दोनों में, नेशनल, इंटरनेशनल या बोथ। तो यहाँ पर मैंने आपकी सहायता के लिए खेलों के नाम लिखे हैं और यहाँ पर हरियाणा राज्य के खिलाड़ियों के नाम लिखे हैं और किस स्तर पर उन्होंने नाम कमाया है वो भी मैंने यहाँ पर लिख दिया है। तो फर्स्ट नंबर पर मैंने लिखा है नीरज चोपड़ा का, ये है जेवलिन थ्रो के खिलाड़ी। विनेश फोगाट रेसलिंग में, बजरंग पुनिया कुश्ती, संजीव राजपूत निशानेबाजी, आशीष मलिक घुड़सवारी, लक्ष्य श्योराण शूटिंग, रानी रामपाल हॉकी और दुष्यंत चौहान नौकायन, सीमा पुनिया थ्रो डिस्कस, संदीप नरवाल कबड्डी। और यहाँ पर इनका क्या है, नेशनल है या इंटरनेशनल है, यहाँ पर भी मैंने लिख दिया है। नेक्स्ट, योग करें स्वस्थ रहें। टन टन टन, प्रार्थना की घंटी बजी। सभी बच्चों ने लाइन में खड़े होकर प्रार्थना की। प्रार्थना के बाद रोजाना की तरह पहले कुछ बड़े बच्चों ने योगासन किए, उसके बाद खेल शुरू कूद हुए, खेल कूद शुरू हुए। फर्स्ट नंबर पर यहाँ पर दिया है वज्रासन। यहाँ पर है वज्र वज्रासन, जिसका मतलब है वज्र जमा आसन, वज्र की तरह आसन। तो यहाँ पर घुटनों के बल बैठकर इस आसन में बैठा जाता है। इससे पाचन तंत्र मजबूत होता है और हमारा पोस्चर, बैठने की स्थिति सुधरती है और रीढ़ की हड्डी मजबूत होती है और इससे एकाग्रता भी बढ़ती है। धनुरासन, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, धनुर मीन्स धनुष और आसन आसन, ये एक धनुष की आकृति का आसन है, है ना। यहाँ पर शरीर धनुष की आकृति का बन जाता है और इससे पेट संबंधी सभी विकार दूर हो जाते हैं। रीढ़ की हड्डी मजबूत होती है और पाचन तंत्र मजबूत होता है, एकाग्रता बढ़ती है और शरीर मजबूत होता है, लचक आती है। फिर है पद्मासन। पद्मासन, पद्म का मतलब होता है कमल, कमल की तरह आसन। तो इसमें इस स्थिति में बैठा जाता है, इससे भी एकाग्रता बढ़ती है और शरीर मजबूत होता है, रीढ़ की हड्डी में मजबूती आती है। नेक्स्ट पेज पर है, अब बताओ क्या तुम्हारे घर के सदस्य भी योगासन करते हैं? यदि हाँ तो कौन-कौन? तो क्या आपके घर में भी कोई योगासन करता है? आप बता सकते हो, आपके मम्मी करती हैं, पापा करते हैं, चाचा करते हैं, भाई करते हैं या बहन करती हैं, यहाँ पर आप बता सकते हैं। नेक्स्ट है, योग और खेलों से क्या लाभ होते हैं? योग और खेलों से क्या लाभ होते हैं? योग और खेलों से हमारा शरीर स्वस्थ होता है और मानसिक तनाव, टेंशन से छुटकारा मिलता है। तो हमें स्वस्थ रहने के लिए योग करना चाहिए और आउटडोर गेम्स भी खेलने चाहिए। खो खो का खेल, खो खो का खेल, खो खो का खेल चौथी कक्षा की लड़कियों के बीच होना है। सभी बच्चे खेल देखने के लिए मैदान में इकट्ठे हो गए। राजीव सर ने खेल के नियम बताए। इस खेल में दो टीमें होंगी, प्रत्येक टीम में नौ नौ खिलाड़ी होंगे। मैदान में एक सीधी लाइन खींचेंगे। एक टीम की आठ लड़कियां इस लाइन पर थोड़ी थोड़ी दूरी पर आपस में विपरीत दिशा में मुंह करके बैठेंगी। दूसरी टीम की एक लड़की बैठी हुई लड़कियों के बीच में से होकर भागेगी। पहली टीम की एक लड़की उस लड़की को छूने की कोशिश करेगी ताकि वह आउट हो सके। वह अपनी सहायता के लिए बैठी हुई लड़कियों में से एक को पीछे से पीठ पीठ पर खो दे सकती है।
दूसरी टीम की लड़की छू लिए जाने के बाद आउट मानी जाएगी। निर्धारित समय पूरा होने पर यही प्रक्रिया दूसरी टीम के लिए दोहराई जाएगी। अंत में जिस टीम के खिलाड़ी के कम खिलाड़ी आउट होंगे, वह टीम विजेता घोषित की जाएगी। यहाँ पर खो खो के बारे में बताया गया है कि खो खो हमें कैसे खेलना चाहिए, खो खो के नियम लिखे गए हैं। तो इसी पर आपसे पूछा गया है कि तुम कौन से खेल खेलते हो, किसी एक खेल के नियम लिखो। आउट होना क्या होता है, तुम स्वयं किसी खेल के नियम बनाओ और अपनी कॉपी में लिखो। इनके आंसर मैंने नोटबुक में आपको लिख कर दिखाए हैं। ये मैंने नोटबुक में आपको लिख कर दिखाए हैं। तुम कौन कौन से खेल खेलते हो, यहाँ पर आप जो भी खेल खेलते हैं यहाँ पर वही खेल का नाम लिख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए खो खो, कबड्डी, फुटबॉल, पकड़म पकड़ाई, लुक्का छिपी, बर्फ़ पानी आदि खेल लिखे हैं। इनमें आप कैरम बोर्ड, लूडो, सांप सीढ़ी और और कोई भी जो भी आप खेल खेलते हो यहाँ पर उसका नाम लिख सकते हो। नेक्स्ट है किसी एक खेल के नियम लिखो। यहाँ पर मैंने कबड्डी के नियम लिखे हैं। कबड्डी में सात सात खिलाड़ियों की दो टीमें होती हैं। एक चकोर मैदान के बीचों बीच एक रेखा खींच दी जाती है। दोनों टीमों के खिलाड़ी रेखा के इधर उधर खड़े हो जाते हैं। बारी बारी से प्रत्येक टीम का खिलाड़ी कबड्डी कबड्डी बोलते हुए बिना सांस लिए दूसरी टीम के पाले में जाता है। यदि वह किसी खिलाड़ी को छूकर तथा बिना पकड़े अपने पाले में वापस आ जाए तो दूसरी टीम का खिलाड़ी आउट हो जाता है। नेक्स्ट है आउट होना क्या होता है। जब एक खिलाड़ी छू लिया जाता है और छूने वाला खिलाड़ी ठीक नियमों का पालन करता है तो छुआ गया खिलाड़ी आउट हो जाता है। तो कोई भी गेम खेलते हैं तो एक खिलाड़ी है तो दूसरे टीम के खिलाड़ी को या दूसरे अपने सामने वाले खिलाड़ी को जब वो छू लेता है तो वो जिसको हम छूते हैं तो वो आउट हो जाता है, है ना।